हमारे Poco F4 के लिए अभी जस्ट एक दो दिन पहले MIUI 14.0.5 का एक लेटेस्ट अपडेट देखने को मिला। उसके बाद यू का अपडेट हमें देखने को मिला और आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आए कि इस यू के ऊपर रिव्यू लेके आओ, अपना ओपिनियन शेयर करो कि ये कैसा है, इसे यूज़ करना चाहिए या फिर नहीं। तो यहाँ पे मैं आपको इसके बारे में फुल डिटेल देने वाला हूँ कि ये कैसे काम करता है हमारे फ़ोन के अंदर और क्या ये रिकमेंडेड होगा या फिर नहीं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पसंद आता है लाइक करिएगा, चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करें दोनों चैनल को ताकि रेगुलर अपडेट मिल सके। Eu रोम का एडवांटेज ये होता है कि इसमें कुछ चाइना के फीचर्स भी मिक्स रहते हैं, कुछ ग्लोबल के भी रहते हैं और आपका पोको का डिवाइस है तो यहाँ पे आपको सिस्टम लॉन्चर मिलता है, ना कि पोको का, जो कि सबसे बड़ा एडवांटेज होता है सिस्टम लॉन्चर का कि आपको विजेट सपोर्ट वगैरह मिल जाता है और इसमें आइकन एनिमेशन भी आपको वर्किंग मिलते हैं जो कि यहाँ पे आपके काम करते हैं अच्छे तरीके से। और ओल्ड वाले आइकन सपोर्ट चाहिए यानी विजेट सपोर्ट चाहिए not icon, तो यहाँ पे इस तरीके से उसे आप एक्सेस है जो कर सकते हो। साथ साथ यहाँ पे आप देखो आइकन एनिमेशन काफ़ी अच्छे तरीके से काम कर जाता है। लेटेस्ट लॉन्चर यहाँ पे यूज किया गया है जिसकी वजह से यहाँ पे आपको एक्स एक्स एल वाला भी ऑप्शन देखने को मिलेगा। MIUI का डायलर मिलता है यानी कॉल रिकॉर्डिंग कर पाओगे, सामने वाले को पता भी नहीं चलेगा, जबकि हमें स्टॉक पे ऐसा देखने को नहीं मिलता। इधर की ओर भी आपको विजेट सपोर्ट मिलता है जहाँ पे प्लस पे टैप करके आप बाकी चीज़ें ऐड कर पाओगे। यहाँ पे म्यूजिक कंट्रोल और स्मार्ट हब देखने को मिलता है जबकि ग्लोबल यूजर्स को अभी तक देखने को नहीं मिला है। अनदर सेटिंग के अंदर इन करते हैं और माई डिवाइस पे जाते हैं तो आपको यहाँ पे 14.0.5 देखने को मिलता है MIUI 14 का जो वर्जन स्टेबल वाला है। जहाँ पे डिटेल एंड इन्फो पे आएंगे तो टू मंथ का यानी फैब का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलेगा, एंड्रॉयड थर्टीन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे स्टोरेज के अगर साइज की बात करें जो कि हमारा सिस्टम है तो ये हमारे ऑफिशियल स्टॉक जो कि इंडिया में डिवाइस है ना उससे काफ़ी कम है, क्योंकि वहाँ पे I think thirteen से फोर्टीन जी बी के आसपास देखने को मिला था, जबकि यहाँ पे ओनली ऑन आपको इलेवन से ट्वेल्व कह सकते हैं कि ट्वेल्व जी बी ही है। तो ये भी थोड़ा रिड्यूस हुआ है क्योंकि यहाँ पे कई सारे फालतू के ब्लोटवेयर को रिमूव किया जाता है जिससे वो हमारा थोड़ा और लाइटर हो जाता है। और यहाँ पे एनिमेशन भाई बिल्कुल ही चाइना वाला फील देता है और ऐसा तो भाई ग्लोबल में मिलने वाला है नहीं, जो कि काफ़ी मज़ेदार है। साथ ही साथ एडिशनल सेटिंग पे आपको मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट मिल जाता है। यहाँ पे 100 का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे अप टू फाइव जी बी आप इनेबल कर सकते हो। फ्लोटिंग विंडो में आप दो टैब एक साथ ओपन कर पाओगे, जो कि मैंने आपको पहले भी बता रखा है। बैटरी के अंदर ज़्यादा कुछ चेंज नज़र नहीं आता, बट हाँ हेल्थ का ये नया ई वाई दिया गया है जो कि हमें ग्लोबल में देखने को नहीं मिला। बट ये चाइना में क्लिकेबल होता है लेकिन यहाँ पे क्लिकेबल नहीं है, लेकिन कोई बात नहीं, नया ई वाई दिख जाता है। Another safety and emergency, privacy protection, home screen, जहाँ पे सिस्टम लॉन्चर के सारे फीचर्स आपको मिलते हैं और यहाँ पे आपको आइकन के बैकग्राउंड कलर को चेंज करने का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। साउंड के प्रोफाइल में ज़्यादा कुछ नहीं है, सब कुछ सिमिलर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपका है जो डार्क मोड वर्किंग है, यहाँ पे आपका 120 और बाकी अदर ऑप्शन वर्किंग रहेगा। ऑलवेज ऑन वगैरह आप यहाँ पे यूज कर सकते हो।
लेकिन यहाँ पे जो ग्लोबल वाला है ना वही दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन देखने को मिलता है, जहाँ पे वॉलपेपर, थीम्ड और फॉन्ट, इसका तो थोड़ा सा लुक है ना मुझे थोड़ा डिफरेंट देखने को मिल रहा है। बाकी ये सारी चीज़ें आपने यू में पहले भी जो देख रखा है। हम अपने होम स्क्रीन पे आते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि Play Store by default certified रहेगा, यानी आप बैंकिंग के ऐप को यूज कर पाओगे। और एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि अगर आपने अपने फ़ोन के अंदर फाइव जी रिसीव कर लिया है जियो का नाम, तो यहाँ पे आप फाइव जी यूज कर सकते हो। लेकिन आप सोच रहे हो कि क्या इस पर फाइव जी का वेलकम ऑफर आपको मिलेगा या नहीं, तो ये थोड़ा डाउटफुल वाली चीज़ें हो सकती है, नहीं मिलेगा उम्मीद है जहाँ तक। तो इंडिया में जो MIUI 14 आया ना वो अपडेट कर लोगे और आपको MIUI 14 मिल चुका है और आपने जियो वेलकम ऑफर ले लिया है, तो इस पर आपका फाइव जी वर्किंग रहेगा। अदरवाइज थोड़ा सा आपको दिक्कत होगा, कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। अदरवाइज बहुत सारे लोग ट्रिक का मेथड से फाइव जी यूज कर रहे हैं, तो वैसे भी आप कर सकते हो। और यहाँ पे आपको लेटेस्ट चाइना वाला फाइल मैनेजर देखने को मिलता है, जो कि भाई मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आता है। साथ साथ सिक्योरिटी अगर ऐप के वर्जन की बात करें तो ये आपको देखने को मिलता है 7.4.2, जो कि वन डे पहले मैंने 7.4.3 का अपडेट प्रोवाइड किया था, लेकिन ये भी थोड़ा सा लेटेस्ट है, थोड़ा एक स्टेप पीछे है, ज़्यादा नहीं। साथ ही साथ अब बात करते हैं यहाँ पे Performance की, लेकिन उससे पहले आप देखो कि यहाँ पे आइकन का जो आपको ऑप्शन मिलता है ना, सुपर आइकन वगैरह, वो देखने को मिलता है, जबकि ग्लोबल यूजर्स को देखने को नहीं मिला। तो यहाँ पे जैसा चाहिए वैसा आप कस्टमाइज कर सकते हो, लेकिन ये वाले चीज़ें हैं ना, ये भाई पेड सर्विस है, तो ये आपको फ्री में नहीं, पेमेंट वगैरह करना पड़ेगा, तो उसे आप यूज मत करो। तो अब आते हैं हम अपने Performance के ऊपर, ठीक है। तो ये है हमारा अनटूटू स्कोर, जो कि Poco F4 के अंदर रिजल्ट बहुत कम आता है अच्छा हमारे अनटूटू का, लेकिन इस बार ये अच्छा आया, जो कि देख के सही लगा। I know कि इसके ऊपर भी जाता है, बट ये काफ़ी हद तक मैं कहूँगा सही है। हंड्रेड पे डालने के बाद नॉर्मल सीपीयू टोटल आपको देखने को मिलता है दो लाख छियासठ हज़ार और मिनिमम यहाँ पे दो लाख बीस हज़ार, जो कि काफ़ी हद तक स्टेबल रिजल्ट दिखाता है। बट यहाँ पे जो मैक्स मिनिमम वगैरह है काफ़ी नीचे है, यानी कम स्कोर शो करता है, लेकिन हाँ एक स्टेबल रिजल्ट आपको जरूर शो करता है। और ये जो रिजल्ट शो कर रहा है ना, ये भी आपका नॉर्मल बेसिक में काफ़ी अच्छा है, कोई भी दिक्कत नहीं प्रोवाइड करता है, क्योंकि जब आप हैवी यूज करते हो ना तब हमारा फ़ोन हैवी परफॉर्म करता है, लेकिन जितना हम डेली टास्क में यूज करते हैं ना उसके हिसाब से जो ये स्कोर है ना ये काफ़ी परफेक्ट है और आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला नॉर्मल बेसिक यूज के बाद। लेकिन जैसे मैं इसे गेम टर्बो में ऐड करता हूँ, आप देखो यहाँ पे मैक्स गया है तीन लाख छब्बीस हज़ार और मिनिमम गया है यहाँ पे दो लाख छत्तीस हज़ार, जहाँ पे लास्ट में थ्रोटलिंग दिखाई देता है थोड़ा बहुत। तो ये भी ओवरऑल ठीक है, लेकिन उतना सही नहीं है जितना कि जैसे आप गेम टर्बो का Performance मोड ऑन करते हो। यहाँ पे आप देखो मैक्स गया तीन लाख चौबीस हज़ार और मिनिमम गया है यहाँ पे दो लाख बिरासी हज़ार, यानी तीन लाख के काफ़ी हद तक क्लोज है और ये परफेक्ट रिजल्ट है। तो यानी जब भी आप गेमिंग करोगे ना, Performance मोड ऑन करो और मज़े से गेमिंग करो, आपको कोई दिक्कत नहीं आता। और मैंने गेमिंग भी किया है, दो चार मैचेज भी प्ले किए हैं और मुझे काफ़ी अच्छा लगा, कोई भी दिक्कत नहीं आया गेम प्ले में। और बाकी अदर यूजर्स का भी ओपिनियन आया कि भाई ये अपडेट काफ़ी अच्छा देखने को मिला। और 11 का सपोर्ट भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। और यहाँ पे जो गीकबेंच है ना, ये मुझे हल्का वीक देखने को मिला है, जो कि भाई थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, क्योंकि वहीं पे जो मी इलेवन एक्स डिवाइस है ना उसमें हमेशा परफेक्ट रिजल्ट आता है, जबकि Poco F4 में नहीं आता। यहीं पे चार्जिंग स्पीड आपको 19 मिनट में जो 46 जाता है, जो कि सही है।
और स्टैंड बाई बैटरी ड्रॉप जो कि आप देखो यहाँ पे 84 है और यहाँ पे आ गया ये 81, तो 3% का बैटरी ड्रॉप है जो कि आज के टाइम पे MIUI 14 के बाद एक कॉमन हो चुका है। तो यहाँ पे मैं ज़्यादा ड्रेन इसके लिए नहीं कहने वाला। और रही बात हीटिंग, तो भाई यहाँ पे मैंने गेम प्ले किया और मुझे यहाँ पे 43 तक नॉर्मली हीट देखने को मिला टेस्टिंग के टाइम पे, गेमिंग के टाइम पे नहीं। जब मैं यहाँ पे सीपीयू थ्रोटल रन कर रहा था ना, उस समय ये मैक्स 43 तक गया था, जो कि काफ़ी ज़्यादा मुझे लगा। लेकिन जब मैं गेम प्ले किया एक दो घंटे तक तो मुझे कोई भी वार्म भी फील नहीं हुआ, क्योंकि ये जो है ना सीपीयू थ्रोटलिंग ये बहुत ज़्यादा यूटिलाइज करता है हमारे Performance को, इसकी वजह से हमारा फ़ोन है जो काफ़ी ज़्यादा गर्म वगैरह हो जाता है। लेकिन नॉर्मल जब आप गेमिंग वगैरह करते हो तो उस समय ऐसा सिचुएशन नहीं आता और अच्छे से आप गेमिंग कर पाओगे। और बैटरी बैकअप भी मुझे ओवरऑल काफ़ी अच्छा लगा, जिसकी वजह से मैं इसे हाईली रिकमेंडेड करने वाला हूँ, क्योंकि ये चार्जिंग के टाइम पे भी वार्म नहीं होता। लेकिन ध्यान में रखना कि अब गर्मी का टाइम आ चुका है, चाहे ये फ़ोन हो या कोई भी फ़ोन हो, आपका अब गर्म होगा ही होगा। मेरा सैमसंग का एस ट्वेंटी टू अल्ट्रा गर्म हो जा रहा है, पुराना फ़ोन मेरे दोस्त के पास है जो कि के ट्वेंटी प्रो है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव पे रन कर रहा है, उसका भी भाई फ़ोन गर्म होने लग जाता है, क्योंकि आजकल मौसम ही वही आ गया है। तो इस अपडेट को ब्लेम नहीं कर सकते, जो मौसम है उसकी वजह से ये चीज़ें देखने को मिल रही है, तो जिसकी वजह से मैं इसे रिकमेंडेड कर सकता हूँ। और ये एक हाइब्रिड टाइप का यू का अपडेट आ रहा है, तो इसे आप दो तरीके से अपने फ़ोन के अंदर डाल सकते हो, या तो ऑरेंज फॉक्स से वाई फ्लैश फॉर्मेट कर लो, या फिर रोम को अनजिप करके बैट फाइल को रन कर दो और ये आपके फ़ोन के अंदर डल जाएगा। जैसे डालना है डाल सकते हो। इंस्टॉलेशन गाइड का वीडियो आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में। तो बस आज के लिए इतना ही सा था। Thanks for watching, bye.